Hello and welcome to Bullet Raja once again दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर मेरे चैनल पर स्वागत है। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ कि Clutch का प्ले कितना होना चाहिए, अर्ली होना चाहिए या लेट होना चाहिए। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि Clutch का जो प्ले है वो कब रहना चाहिए जिससे आपकी bike smooth bike riding experience आपको मिल सके। तो थोड़ी सी बाइक यहाँ पर देख सकते हैं, धूल जमी हुई है, गंदी है, काफ़ी टाइम से मैंने इसको चलाया नहीं है। तो आ, मैं अपने राइडिंग एक्सपीरियंस के हिसाब से बता सकता हूँ कि आपको Clutch का प्ले कितना होना चाहिए और वही सही रहता है जहाँ तक मुझे लगता है। आ, अगर मैं बात करूँ जो Clutch का प्ले है अगर अर्ली होगा तो वो ज़्यादा बेटर नहीं रहता है मेरे हिसाब से, वो आपको एक स्मूथ राइडिंग एक्सपीरियंस नहीं प्रोवाइड करेगा। अगर आपको एक स्मूथ राइडिंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड कराना है, आप चेक करिएगा खुद भी कि अगर आपका Clutch का प्ले जो लेट होता है, आप चाहे कार की बात करें चाहे बाइक की बात करें, किसी भी बाइक की बात कर लीजिए, जितना लेट आपका Clutch का प्ले होगा उतना ही आपको राइडिंग एक्सपीरियंस स्मूथ मिलेगा। और जब भी आप बाइक राइड करते हैं तो अपना हाथ ऐसे Clutch पर रखने की बहुत लोगों को आदत होती है, लेकिन इससे क्या होता है कि आपका जो बाइक का एक्सपीरियंस है वो सही नहीं रहता है और बहुत सारी चीज़ें भी इससे प्रभावित होती हैं कि आपका जो Clutch है वो जल्दी ख़राब हो जाता है, Clutch वायर जो है, और अंदर इंजन में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है क्योंकि बाइक आप प्रेशर उतना दे रहे हैं, आरपीएम उतने जनरेट हो रहे हैं, लेकिन उतना ज़्यादा भाग नहीं रही है आपकी बाइक। तो इसी इस तरह से आप ये गुड प्रैक्टिस नहीं है बाइक राइड करने की। आप अगर बाइक चला रहे हैं, खुली रोड है, तो आप बाइक इस तरह से राइड करिए। और एक बात मैं बताऊं कि बहुत से लोगों को ये आदत होती है कि जब भी सामने कोई ऑब्जेक्ट आ जाता है या सामने कोई आ जाता है तो उस केस में वो क्या करते हैं कि पहले Clutch प्रेस करते हैं, उसके बाद ब्रेक लगाते हैं, चाहे वो आगे का लगाए या फिर वो पीछे का लगाए। अब इस केस में मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके सामने कोई आ जाता है, ये चीज़ देखिए एक्सपीरियंस से आती है, अगर आपके सामने कोई ऑब्जेक्ट आ रहा है तो सबसे पहले आप अपना Clutch नहीं दबाएंगे। आपने देखा होगा जब आपकी बाइक चल रही हो, आप एक्सपीरियंस करना खुद ये चीज़, अगर आप Clutch प्रेस कर देते हैं तो उस केस में क्या होता है कि आपकी बाइक फ्री हो जाती है और आपकी बाइक का जो वेट होगा, खास तौर से रॉयल एनफील्ड में, आ, उस वेट के अकॉर्डिंग और जो मोमेंटम बना है उस मोमेंटम से वो बाइक चलती है। ठीक है, तो इस केस में आपको ये ध्यान रखना है कि आप ब्रेक पहले लगाएं, उसके जस्ट बाद आप Clutch प्रेस कर सकते हैं, जिससे आपकी बाइक कंट्रोल में रहेगी अगर आपके सामने कोई ऑब्जेक्ट आ भी जाता है तो। बहुत से केसेस में तो ऐसा भी होता है आप भले ही Clutch ना लगाएं, अगर आपने ब्रेक प्रेस कर दिए तो आपकी बाइक जल्दी स्टॉप हो जाएगी। ठीक है, लेकिन उनमें थोड़ा सा बैलेंस करना पड़ता है, सामंजस्य बिठाना पड़ता है आपको Clutch में और ब्रेक में, तो आपकी बाइक जल्दी से स्टॉप हो जाए और स्किड ना करे।
एंड uh, बात करूँ मैं clutch की तो clutch का जो प्ले है वो जितना ज़्यादा लेट होगा उतना ज़्यादा बेटर रहता है। आपने देखा होगा जब clutch खराब होने लगता है तो उसका जो प्ले होता है वो कम हो जाता है, यानी कि अर्ली प्ले होता है clutch का। प्ले का मतलब कहने का ये है, आप clutch जब कब छोड़ते हैं तब बाइक आगे बढ़ना स्टार्ट होती है, ठीक है। तो clutch का प्ले जो है मेरे हिसाब से वो लेट होना चाहिए। जितना लेट रहेगा clutch का प्ले उतना ही ज़्यादा बेटर रहेगा आपकी बाइक हो या फिर कार हो, दोनों के लिए। आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। And subscribe to my channel and press the bell icon. Don't forget to press the bell icon, okay? जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय, अपने ध्यान रखिएगा।